आज का जो वीडियो है ये उन माताओं और बहनों के लिए है जिनको सफ़ेद पानी, वजाइनल डिस्चार्ज, leucorrhoea या जिसको श्वेत प्रदर के नाम से भी जाना जाता है, ऐसी समस्याएं हैं। और ये बहुत ही आम, बहुत ही कॉमन समस्या है महिलाओं में। आ, हर दस में से करीब चार से पाँच औरतों में, लड़कियों में, महिलाओं में ये बीमारी पाई जाती है या इस बीमारी के लक्षण होते हैं। इस बीमारी को लेके बहुत सी आम भ्रांतियां भी हैं और जिसके कारण आगे जाके या तो ये बीमारी बढ़ जाती है या उनके वैवाहिक संबंधों में भी खटास पैदा हो जाती है। तो इस वीडियो में हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि जो ये वेजाइनल डिस्चार्जेस हैं ये कितने प्रकार के होते हैं, इनके कारण क्या हैं और क्या इनसे घबराने की ज़रूरत है और क्या इसको जड़ से ठीक किया जा सकता है। तो एक्चुअल में जो वेजाइनल डिस्चार्ज है वो बड़ी नॉर्मल चीज़ है। जैसे जैसे लड़कियों में उम्र बढ़नी शुरू होती है, वो प्यूबर्टी की तरफ जाने लगती हैं, उनमें हार्मोनल चेंजेस आते हैं, तो वेजाइनल डिस्चार्ज नॉर्मली आने लगते हैं और आने भी चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है वजाइना या योनि के स्वास्थ्य के लिए। ये जो डिस्चार्जेस हैं वो योनि को नम रखने का काम करते हैं। वहाँ पे गीलापन रख के या चिकनापन रख के वहाँ पीएच मेंटेन करते हैं और जो ये पीएच है बाहर से आने वाले infections को, bacterial infections को या दूसरे तरह के infections को रोकता है। तो एक तरीके से ये जो डिस्चार्जेस हैं वो वेजाइना के गार्ड के तौर पे भी काम करते हैं। मगर ये जो डिस्चार्जेस हैं इनमें ना कोई बदबू होती है, ना बहुत ही ज़्यादा ये गाढ़े होते हैं और ये नॉर्मल डिस्चार्ज माने जाते हैं। मगर जब भी डिस्चार्जेस की क्वांटिटी, मात्रा बढ़ जाए, उनकी कंसिस्टेंसी गाढ़ी हो जाए या उनमें बदबू आने लगे, तो ये पहला लक्षण होता है जहाँ पे आपको अलर्ट पे आने की ज़रूरत है। इसको बिना झिझक, बिना शर्माहट अपने डॉक्टर से शेयर करें। समय रहते आप इस बीमारी को जड़ से ठीक कर सकते हैं। तो जब भी कोई infection होता है, अब infection अलग अलग तरह के हो सकते हैं, ये bacterial infection भी हो सकता है, ये viral infection भी हो सकता है, ये fungal infection भी हो सकता है, यीस्ट का infection भी हो सकता है। और इन्हीं इन्फेक्शनों के आधार पे जो डिस्चार्जेस हैं उनका गाढ़ापन या उनका कलर अलग अलग दिखता है। तो जब बदबू आने लगे, डिस्चार्ज ज़्यादा आने लगे, तो ये मान के चला जाए कि अब ये बीमारी है, तो इसको नहीं छुपाने की ज़रूरत है। जनरली जो सफ़ेद कलर के डिस्चार्जेस होते हैं, जो वाइट चीज़ी या दही जैसे कलर का डिस्चार्ज आता है, वो fungal infection या ईस्ट के infection के कारण होता है। जो दूसरे प्रकार का डिस्चार्ज होता है वो सफ़ेद भूरे रंग का डिस्चार्ज होता है। जनरली सफ़ेद भूरे रंग के डिस्चार्जेस जो हैं वो bacterial infections के कारण आते हैं या बैक्टीरियल वेजिनोसिस जब बीमारी हो जाती है तब इस तरह के डिस्चार्जेस आने लगते हैं। तीसरे प्रकार का जो डिस्चार्ज है वो हल्के पीले भूरे रंग का डिस्चार्ज आता है और हल्के पीले भूरे रंग के जो डिस्चार्जेस हैं वो जनरली एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ होती है जिसको गोनोरिया के नाम से जाना जाता है, उस बीमारी में आते हैं।
लेकिन अगर इस डिस्चार्ज का रंग हल्के पीले रंग के साथ साथ कुछ ग्रीनिश कलर का हो जाए तो फिर ये मान के चला जाए कि ये जो infection है वो ट्राइकोमोनोसिस एक और बीमारी होती है या एक और प्रकार का infection होता है, उसके कारण ये डिस्चार्जेज आ रहे हैं और इसको ध्यान देने की ज़रूरत है। इसके अलावा हल्के लाल भूरे रंग के डिस्चार्जेस भी आते हैं। ये डिस्चार्जेस या तो माहवारी के आगे पीछे भी हो सकते हैं, लेकिन अगर ये बार बार माहवारी, दो माहवारी के बीच में अगर बार बार ये इस तरह के डिस्चार्ज आने लगते हैं लाल भूरे रंग के, तो ये मान के चला जाए कि जो जो बच्चेदानी का मुंह होता है उसको सर्विक्स के नाम से जाना जाता है, तो यहाँ पे या तो इरोजन्स होते हैं या फिर ये मान के चला जाए कि फिर ये सर्वाइकल कैंसर का भी लक्षण हो सकता है या एंडोमेट्रियल कैंसर का भी लक्षण हो सकता है। एंडोमेट्रियल यानी कि बच्चेदानी के अंदर की जो दीवार होती है उसको एंडोमेट्रियम कहते हैं, तो उसमें कैंसर होने का डर रहता है। तो इसलिए इन डिस्चार्जेस को हल्के में ना ले। अगर ज़रा सा भी आपको लगता है कि वजाइना से या योनि से आने वाले डिस्चार्ज में बदबू है, गाढ़ापन है या बहुत ज़्यादा आने लगा है या बार बार आने लगा है, तो अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि ये छोटी सी समस्या आप सोचिए कैंसर तक भी लेके जा सकती है। जनरली एक वायरस होता है जिसको पेपिलियोमा वायरस कहते हैं, ये कारण बनता है सर्वाइकल कैंसर का। हालांकि इसके लिए आजकल वैक्सीन भी आने लगी हैं, young girls से लेके 45 साल की उम्र तक भी इस वैक्सीन को लगाया जा सकता है, लेकिन अगर young girls में लगाया जाए तो इससे अपने आप को बचाया जा सकता है या इस बीमारी को, सर्वाइकल कैंसर्स को रोका जा सकता है। अब बात कर लेते हैं कि इसका इलाज क्या है। इलाज इसका बहुत सिंपल है, मगर ज़रूरत है उससे पहले कि इसको डायग्नोस किया जाए। डायग्नोसिस कोल्पोस्कोपी के थ्रू या और भी बहुत सारे इन्वेस्टिगेशंस होते हैं, वो आपका gynecologist आपको बता देगा। तो जब भी आपको ऐसे लक्षण होते हैं gynecologist से मिले, प्रॉपर जांच कराएं और प्रॉपर जांच कराने के बाद जब डॉक्टर आपको इलाज देगा तो ये बीमारी जड़ से ठीक हो जाएगी। देखिए, अगर bacterial infection है तो एंटीबैक्टीरियल दवाई दी जाएगी, fungal infection तो एंटी फंगल दी जाएगी, या अगर viral infection है तो एंटीवायरल दवाई दी जाएगी। कुछ किट्स भी आती हैं, कुछ कॉम्बिनेशंस ऑफ दवाइयाँ भी आती हैं, ये भी इस्तेमाल की जाती हैं, मगर डॉक्टर की सलाह से। इस बीमारी में आप अपने आप से खुद से केमिस्ट शॉप पे जाके सेल्फ मेडिकेशन ना करें, इससे आप बीमारी को और बढ़ा सकते हैं। हो सकता है कुछ समय के लिए बीमारी ठीक हो जाए और फिर ये बार बार आने लगे। एक तो आप बचा बताने से हिचकिचाते हैं और फिर आप अगर सेल्फ मेडिकेशन करते हैं तो इस बीमारी के खतरे को और बढ़ा लेते हैं। तो इसलिए आप gynecologist से ही इस बीमारी का इलाज कराएं। जो भी प्रकार का infection होगा उसके आधार पे वो आपको दवाई देंगे और ये बीमारी ठीक हो जाएगी। इवन अगर सही समय पे आपने कैंसर को भी डायग्नोज कर लिया तो उसको भी रोका जा सकता है आगे बढ़ने से। अब बात करते हैं क्या कुछ घरेलू नुस्खे भी हैं इस बीमारी को रोकने के या कम करने के। जी बिल्कुल, इसके घरेलू नुस्खे हैं। तो अपने खान पान का ध्यान रखें। सबसे ज़रूरी है कि आप पानी बहुत ज़्यादा पिएं। ज़्यादा पानी पिएंगे तो infections बाहर निकलने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक होने के चांसेस जल्दी बनते हैं। मीठा कम खाएं। जनरली डायबिटिक लोगों में infection होने के खतरे ज़्यादा रहते हैं, तो आप मीठा कम से कम खाएं।
साफ़ सफाई का बहुत ध्यान रखें। आप वेजाइनल वॉश का यूज़ कर सकते हैं या सिंपली आप ताज़ा नींबू पानी में डाल के उससे भी आप वेजाइनल वॉश कर सकते हैं। कुछ एंटी फंगल प्रिपरेशंस आती हैं, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। खाने पीने में आप हरी सब्जियों का इस्तेमाल करें। भिंडी बहुत अच्छी एक दवा के तौर पे मानी जाती है इस बीमारी के लिए। बनाने का बड़ा अच्छा रोल है, केले का एक बहुत अच्छा रोल है इस बीमारी में, और ख़ास तौर से जो चावल का पानी है वो भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो ये तो हमने बात कर ली कुछ घरेलू नुस्खों की। अब हम बात करते हैं कि क्या Ayurveda और यूनानी में भी इसका कुछ इलाज है। Ayurveda और यूनानी में इसका बहुत अच्छा इलाज है। आ, यूनानी में इसकी एक ड्रग ऑफ चॉइस होती है माजून सुपारी पाक। सुपारी पाक का सात सात ग्राम सुबह शाम डेढ़ से दो महीने खाने में ये बीमारी बिल्कुल ठीक हो सकती है। उसके साथ साथ एक पाउडर आता है जिसको सफ़ूफ़ सीलान कहते हैं, इसका एक एक चम्मच इसी दवाई के साथ सुबह शाम खाएं। और उसके अलावा एक टैबलेट आती है जिसको हम पे मरवारिद के नाम से जाना जाता है, इसकी दो दो टैबलेट्स अगर आप सुबह शाम खाते हैं तो ये बहुत फ़ायदा करती है इस बीमारी में, और इस बीमारी को आप जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, बार बार होने से रोक सकते हैं। मगर कंडीशन वही है कि आपको ये दवाइयाँ भी डॉक्टर के मशवरे पे ही खानी है, अपनी मर्ज़ी से या मैंने जो आपको बता दिया इस वीडियो में इसके आधार पे दवाइयों को शुरू ना करें। तो मुझे उम्मीद है उन माता बहनों को ये वीडियो पसंद आया होगा जो इस बीमारी से, इस समस्या से जूझ रही हैं, और इससे इसको फ़ायदा मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को ख़ास तौर से अपने महिला मित्रों में शेयर करें सो that उनको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिले और आप इस बीमारी को पूरी तरह जड़ से ठीक कर पाएँ। बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।